नमस्कार। 14 सितंबर से लेकर 20 नवंबर 2021 तक देवगुरु बृहस्पति पुनः नीचस्थ राशि आधार के साथ चलायमान रहेंगे। कुंभ राशि में अतिचारी होकर गोचर करते हुए देवगुरु बृहस्पति पुनः अपनी युति संगत स्थितियों को यहाँ शनिदेव के साथ में द्वादश भाव में चलायमान रखने वाले होंगे। कुंभ राशि के जातकों के लिए हम ये संपूर्ण चर्चा वृतांत लेकर हाजिर हुए हैं। गौर करने लायक बात यह है कि शनिदेव प्रधान राशि के जातकों को साढ़े साती का प्रथम प्रवास काल चल रहा है। संघर्ष अपने चरमोत्कर्ष की ओर जा रहे हैं। देव गुरु बृहस्पति जब नीचस्थ होकर यहाँ द्वादश भाव के साथ में चलायमान रहेंगे तो फलाफल के दृष्टिकोण से किस तरह के परिवर्तन सम्मुख आ सकते हैं, ये तो एक चर्चा का विषय है ही। कहाँ संभावनाओं को खोजना है, कहाँ भावनाओं को नियंत्रित रखना है और कहाँ पर स्वयं को किसी भी कार्य प्रयोजन में गहराई से जोड़ना है, ये सब कुछ यहाँ पर हम समझने का प्रयास करते हैं। प्रथमतया आप ये देखिएगा कि जो ये 14 सितंबर से लेकर 20 नवंबर 2021 तक की देवगुरु बृहस्पति की यात्रा रहेगी और वो भी नीचस्थ राशि आधार के साथ में चलायमान रहेगी। वहाँ एक प्रमुख मोड़ 18 अक्टूबर 2021 है, जब देवगुरु बृहस्पति वक्री आधार से बाहर निकलकर मार्गी स्थितियों में चलायमान होने लग जाएंगे। और इसमें जो एक और स्थिति नजर आती है, शनिदेव भी जो चेष्टा बल के साथ में चलायमान है, यहां आप गौर कीजिएगा 11 अक्टूबर 2021 के बाद से ये भी वक्री होने से निकलकर मार्गी हो जाएंगे, यानी कि जो वक्रगत आधार इनका भी है वो भी मार्गी आधार की ओर चलायमान रहेगा। ये स्थितियां तो एक तरफ रही, किंतु प्रश्न मन के भीतर ये उठता है कि देवगुरु बृहस्पति के बारे में चर्चा कर रहे हैं तो शनिदेव की स्थितियां युति संगत आधार की ओर से बताई गई, ये ठीक है, साढ़े सातवीं का प्रथम प्रवास काल भी है, किंतु राहु की स्थितियों को यहाँ क्यों दर्शाया गया है? इसके पीछे का प्रमुख प्रयोजन ये है कि जो यहाँ पर राहु और बृहस्पति का दृष्टि संबंध है वो भी सामने रहेगा। राहु बृहस्पति को देखते हुए तो बृहस्पति पुनः राहु की स्थितियों को एक तरह से नियंत्रित करने का आधार रचते हुए ये भी यहाँ सम्यक समागम सम्मुख नजर आता है, जिस पर भी हमको सोचने की आवश्यकताएं रहेंगी। सर्वप्रथम आप ये देखिएगा कि जिन अनर्गल खर्चों की वजह से आप परेशान थे व्यापारिक जीवन में और नौकरी पेशा जीवन में, वहां नियंत्रण अब आने की संभावित स्थितियां सामने रहेंगी 14 सितंबर से लेकर 20 नवंबर 2021 तक के अंतराल में। यानी जो खर्चे इस तरह से निकल कर आ रहे थे जिनका कोई भी आधार नहीं था, वहां अब आपकी दृष्टि एक तरह से नियंत्रण लेकर आने वाली होगी।
विदेश संबंधी कार्यों में जो भी तकनीक संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में आपका जुड़ना रहा है, यांत्रिक विद्या संबंधी क्षेत्र विशेष में आप हस्तक्षेप रखने वाले रहे हैं, वहां पर भी ये आधार एक अच्छे तरीके से आपके लिए जो स्थितियां रहती है उसको बढ़ाने वाला होगा। यानी विदेश संबंधी गतिविधियों में यहाँ पर आपके लिए एक प्रगति के मानक सामने निकल कर आ सकते हैं। आप लंबे समय से प्रयासरत थे कि कोई भी जो वीज़ा से संबंधित परेशानियां निकल कर आ रही थी उसका समाधान खोजा जाए, वहां पर भी अब एक तरह से बेहतरी के आधार इन महीनों में सामने होंगे। उसमें भी 18 अक्टूबर तक आप जितना प्रयास करते हैं उसमें आप प्रगति के सिरों को वैसे ही स्थापित करते चले जाएंगे। ये भी गौर करने लायक बात यहाँ आपके लिए रहेगी कि जो आप यहाँ पर कोर्ट कचहरी संबंधित मामलों से लगातार खुद को परेशानियों में घिरा पा रहे थे या फिर कोई भी कागजी कार्रवाई के अंदर पूर्णता नहीं आ पा रही थी, इस समय को आप लगभग लगभग 18 अक्टूबर तक स्वयं के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर मानकर चलिएगा। प्रयास करें, यहाँ सफलता के आधार सम्मुख निकल कर आ सकते हैं। ये एक बात है। दूसरे तत्व विशेष में आप ये भी देखिएगा कि जो देव गुरु बृहस्पति का द्वादश भाव के साथ में संचरण चलायमान रहेगा, ये खर्चों की अधिकता को एक तरह से रोक कर आपके लिए पूंजी में जमा होने वाला जो आधार होता है उसको भी बनाने वाला होगा। किंतु आपसे एक निवेदन ये करना चाहेंगे कि जहां पर भी आपको लगता है व्यापारिक जीवन में इस खर्च को बढ़ाने की आवश्यकता है, यहाँ निवेश की ओर जाने की पूरी पूरी ज़रूरत बनी हुई है, वहां खुद को आप रोकने से बचिएगा। किसी भी व्यक्ति को एक तरह से समझाने की ओर जाना है और आप कुशल वक्ता रहे हैं, बारंबार प्रयासों के बावजूद भी अभी तक आपको सफलता के वो सिरे नहीं मिल पाए, तो यहाँ पर भी आपको प्रयासों में अधिकता लेकर आनी रहेगी। नएपन के साथ में उस व्यक्ति तक पहुंचने का प्रयास आप जरूर करने वाले हों। हालांकि किसी भी साक्षात्कार की ओर आपका जाना हो रहा है तो यहाँ घबराहट से दूर रहिएगा, यहाँ अपने अनुभवों के साथ में चलिएगा। किसी भी तरीके का समझौता आपको अपनी तनख्वाह के साथ में देखना पड़ता है तब भी घबराने की आवश्यकता नहीं है। एक बार नई सक्रियता के लिए या फिर आपको कोई भी ऐसा पद मिल रहा है जहां पर मान अधिक है, जहां भावी भविष्य की संभावनाएं प्रबलतम आधार को निर्धारित कर रही है, तो वहां जोखिम जोखिम नहीं कहलाता, वहां व्यक्ति खुद को एक बेहतरी की ओर लेकर जाने वाला होता है। हालांकि पारिवारिक जीवन के साथ में कश्मकश सामने निकल कर आ सकती है, इस बात को आप स्मृतियों में रखने का पूरा पूरा प्रयास जरूर करते चले जाइएगा। और इसी के साथ में जो कुटुंबीजनों के साथ में कोई भी कामकाजी आपने शुरुआत की है, अब लग रहा है कि वहां से आगे नहीं बढ़ पाएंगे, रास्ते अलग अलग होने चाहिए, तो उस विचारशीलता को भी मन के भीतर गहराई से आप रख कर चलने वाले हों कि अभी रास्तों को थोड़े से समय के लिए परिवर्तित करने से बचें और अगर रास्ते अलग करने भी हैं, मधुर मुस्कुराहट के साथ में रिश्तों को संभालते हुए ही अलग होने की ओर जाना ज़्यादा बेहतर रहेगा। हालांकि जो आर्थिक स्तर के ऊपर बोझ चल रहे थे, कोई भी आपने ऋण ले रखा था उसका समाधान सामने नहीं था, कोई ऐसी जमीन अटकी हुई थी जिसकी वजह से आप उस ऋण को चुकाने की ओर नहीं जा पा रहे थे, ये जो समय का प्रबलतम आधार है आपके लिए संभावित तौर पर सकारात्मकता को सम्मुख रखने वाला हो सकता है। इसके साथ इस बात पर भी आप गौर करते चले जाइएगा कि जो पेट से संबंधित तकलीफें होती है, आंतों से संबंधित परेशानियां होती है, वसा से संबंधित रोग होते हैं, वहां पर भी आपको पूर्णतया अपने प्रभावी आधार के ऊपर ख्याल रखने की आवश्यकताएं होगी। खान पान में परिवर्तन की ओर जाएं, जो दवाई की ओर आप जा रहे हैं वहां पर भी एक तरह से अपने नियमित अभ्यास को परिवर्तित नहीं होने दें। अनुशासन का मूल मंत्र ऐसी सारी स्थितियों के भीतर आप लेकर चलें तो वहीं शत्रु शनिदेव की स्थितियों की वजह से पहले ही पनपने वाले नहीं है जो बाहरी आधार पर रहते हैं, किंतु भीतर के शत्रु यहाँ परेशान करने वाले हो सकते हैं। इस बात को आप स्मृतियों में रखिएगा। आपके भीतर के संशय, आपके भीतर के डर और डर के साथ में जुड़ी हुई जो भी संभावनाओं की नकारात्मकता है, उन सबको यहाँ जीवन के भीतर उतारने से आप जितना बचने वाले होंगे उतना स्वयं के लिए बेहतर आधार देते चले जाएंगे। व्यापार में कोई भी नई शुरुआत करनी है, ऋण लेने की ओर जा रहे हैं, तो 14 सितंबर से लेकर 18 अक्टूबर तक अपने भीतर की गणनाओं को पूरे तरीके से समझकर यदि आप ऐसे किसी भी आधार की ओर जाते हैं तो यहाँ गमनशील हो सकते हैं। इसके अलावा कहीं पर भी ऐसे चिंतित होने की दरकार नहीं और ये सोचने की आवश्यकता नहीं कि तब भी हम बढ़े या नहीं। जहाँ निर्णय में आप स्पष्ट हैं वहाँ पर आगे बढ़ सकते हैं। आप यदि यहाँ पर लकड़ी से संबंधित किसी भी कामकाज के साथ जुड़ाव रखने वाले व्यक्ति विशेष हैं, आप ऐसे किसी कार्य के साथ में हैं जो आयात और निर्यात के साथ में जुड़ा होता है, आप ऐसे किसी कार्य के साथ में स्वयं को संबल देकर चल रहे हैं जो यहाँ यात्राओं से संबंधित होता है, वहाँ अपनी गतिशीलता को बढ़ाने की आवश्यकताएं आपके लिए पूर्णकालिक तौर के ऊपर रहने वाली रहेंगी। और यहीं आप इस बात पर भी गौर कीजिएगा कि देवगुरु बृहस्पति अपने उच्च राशि स्थान को देखने वाले होंगे, भले ही स्वयं नीचस्थ स्थितियों में चलायमान रहे, तो इसी वजह से जो एक प्रमुख लाभ निकल कर आता है वो ये है कि आपके साथ षष्ठ भाव की जुड़ी हुई जो भी नकारात्मकताएं हैं वहां पर कमी आती हुई नजर आती है।
देवगुरु बृहस्पति पांचवी दृष्टि से चतुर्थ भाव को देख रहे हैं। भूमि संबंधित कार्यों में जो भी आपके लिए अनुमानित आधार के ऊपर नकारात्मकताएं बनी हुई थी वो दूर होती हुई नजर आएंगी। माता के स्वास्थ्य को लेकर जो चिंताओं में कमी आनी चाहिए उसके आधार भी यहाँ बनते हैं। आप अपने घर के आसपास जाकर किसी कामकाज की शुरुआत करना चाहते हैं और एक तरीके से खुद के लिए आजीविका का नया माध्यम खोजना चाहते हैं, उसकी तैयारी भी यहाँ पर आप करके चलने वाले हो सकते हैं। ये भी एक प्रमुख तत्व विशेष है जिस पर गौर करने की आवश्यकताएं रहेंगी। क्षमताओं के साथ जुड़े हुए कामकाज के अंदर जल्दबाजी में निर्णय नहीं लें। तो वहीं आपने अभी अभी किसी भी नई नौकरी की तरफ कदम रखा है, किंतु लोगों के साथ में एक सहूलियत नहीं बन पा रही थी, लोगों के साथ में एक जुड़ाव नहीं बन पा रहा था। 14 सितंबर 2021 से लेकर 20 नवंबर 2021 तक का समय वो प्रवाह लेकर आ रहा है कि आप लोगों के साथ में जुड़ सकते हैं। किसी आपके सहयोगी को, सहकर्मी को किसी मदद की आवश्यकता है और वहाँ कोई और पुराना सहयोगी उसका मौजूद नहीं है, आप पहुँचते हैं, मदद करते हैं, अपनत्व का भाव जुड़ता है, एक कड़ी को साथ में जोड़ते हैं, अपने भीतर के भ्रम को तोड़ते हैं। ये आधार यहाँ सामने आ सकते हैं। हालांकि अनुशासन की पूरी पूरी आवश्यकताएं इन दिनों के अंदर आपके साथ में रहने वाली रहेगी, इससे हम इनकार नहीं करेंगे। तो वहीं पर आप इस बात पर भी गौर करें कि जो भी कामकाज अन्वेषण के साथ में जुड़े होते हैं, जो भी कामकाज बहुत गहराई से शिक्षा के आधार को नएपन के साथ में लेकर चलने वाले होते हैं, दुनिया के सामने कुछ नया रखना है तो भीतर बहुत कुछ पुराना आत्मसात करना होगा, उस पर मंथन करना होगा, मंथन के साथ में चिंतन की अभिव्यक्ति को स्वयं के साथ में जोड़ना होगा, फिर जो रखेंगे वो दुनिया के सम्मुख नयापन रहेगा। ये बात भी आप अपने साथ में जोड़ें। तो वहीं पर जो भी कार्य यहाँ रचनात्मकता के साथ में, लेखन के साथ में जुड़े होते हैं, वहां जिस एकांत को साधने की आवश्यकता है वो एकांत आपके भीतर गहराई से पनपता हुआ नजर आता है। इसमें हम इनकार बिल्कुल भी करने वाले नहीं। महत्वपूर्ण बात यह कि आप यहाँ विदेश संबंधी किसी भी कार्य के साथ में जुड़ना चाहते हैं, जैसा हमने शुरुआत में भी कहा था, पुनः कह रहे हैं, अष्टम की स्थितियों को देखिए, द्वादश को देखिए, द्वितीय को देखिए, लाभ को देखिए और इनको देखकर कर्म को देखिए कि हमारे लिए उज्जवल प्रवाह ऐसे क्षेत्र के अंदर बना हुआ है जो किसी भी तरीके की रुकावट और बाधा को सामने लेकर आने वाला नहीं रहेगा। अपने चिर परिचित अंदाज के अंदर आप बढ़ते चले जाइएगा। हालांकि ये बात ज़रूर यहाँ निकल कर आती है कि व्यापारिक जीवन के अंदर नई शुरुआत करने से पहले घर परिवार को पूरे तरीके से समझाइश में लेकर चलिएगा। किसी रिश्ते के साथ में आप हैं तो वहाँ पर भी उनको अधिकार के साथ में समझाना आवश्यक रहेगा। जब अगला व्यक्ति मान मनोबल के साथ में मान जाता है, उसके बाद में आप अपने कामकाज में ससम्मान जाने वाले होते हैं तो देखिए परिणामों के अंदर बेहतरी निकल कर आती है। साढ़े साती का प्रथम प्रवास काल है, किंतु जहां आपने ये तय कर लिया कि हम वर्षों के लिए किसी कामकाज को करने की ओर जा रहे हैं, वहां बेहतरी के निक्षेपित आधार ही आप रखने वाले होंगे। हमने द्वितीय भाव के कारकत्व की चर्चा की, तो वहीं पंचम के साथ में भी यदि हम चर्चा करते हैं तो शिक्षा में यहाँ भटकाव सामने आ सकते हैं, उससे आपको स्वयं ही दूरी बनाकर चलने की आवश्यकताएं रहेंगी। इस बात पर भी आप गौर कीजिएगा कि क्षमताओं के साथ जुड़े हुए कामकाज में गफलत है। जो भी कार्य यहाँ पर शेयर से संबंधित होता है वहां पर भी आपको कहीं न कहीं एक तरह से थोड़ा सा धीमापन बनाकर रखने की आवश्यकताएं हैं। संतान पक्ष के साथ में जो विद्रोह बने हुए थे वो बढ़ने वाले नहीं हो, इस पर भी आप जरूर गौर करने वाले हों। जो यहाँ पर शनिदेव की दृष्टि भाग्य भाव पर है, किंतु देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि यहाँ भाग्य भाव पर नहीं है, ये एक बड़ा अंतर है। इसी वजह से भाग्य का सहयोग कर्म के साथ में जुड़ा रहेगा। आप ये नहीं माने कि किसी भी कार्य की ओर गए सरलता से वो कार्य पूर्ति की ओर आ जाएगा, उससे बचकर चलने का प्रयास करें। हालांकि आध्यात्मिक चिंतन के भीतर जागृति बहुत अच्छे से बनी हुई है। दशम भाव के साथ में हम देखें तीन ग्यारह का संबंध है देवगुरु बृहस्पति का, इसी वजह से कर्म का व्यय लगातार होगा। कई बार वो झुंझलाहट भी दे सकता है, उससे मुक्त रहने की आवश्यकताएं आपके लिए बनी हुई है। तो वहीं एकादश के अधिपति द्वादश भाव में है, लाभ का व्यय लगातार हो रहा है। आपने जो कर्म किए हैं उससे जो लाभ मिला और अब उससे जो एक तरह से व्यय हो रहा है आपकी सोच का, लोगों के साथ में जुड़ाव के साथ में जो व्यय हो रहा है वो आपको बेहतरी की ओर लेकर जाने वाला होगा। संभावित आधार पर वहां से चिंतित और विचलित होने की आवश्यकताएं दूर दूर तक भी नहीं है। कुल जमाजोड़ ये स्थितियां प्रभावी तौर पर आपके लिए सकारात्मकता को यहां पर लेकर आएगी, किंतु संघर्षों की गुंजाइश भी पूर्णतया साथ में जुड़ी रहने वाली होगी। तो ये था कुंभ राशि के जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति का होने वाला छियासठ दिनों के लिए चलने वाला परिवर्तन। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।